इसेस्टेसिया गैंगेटिका के नाम से भी जाना जाता है। यह परिवार अकेंथेसी में पौधे की एक प्रजाती है। इसे आमतोर पर कोरो मंडल या रेंगने वाले फॉक्स गलोव के रूप में जाना जाता है। यह दुनिया भर में व्यापक है। अफ्रीका के कुछ हिसों में पत्तियों को सबजी के रूप में खाया जाता है। और पारंपरिक चिकित्सा में उप्योग किया जाता है विशेश रूप से अस्थमा के प्रबंधन के लिए। यह गहरे हरे पत्तों और घने फूलों के साथ एक आकरशक ग्राउंड ओवर भी है। यह उंचाई में छे सो मिल्ली मीटर तक पहुन सकता है या समर्थित होने पर एक मीटर भी हो सकता है। उपची नोड्स पर आसानी से जर सकते है। फल एक विसफोटक कैपसूल है जो हरे रंग से शुरू होता है लेकिन खोलने के बाद भूरे रंग में सूख जाता है। यह मधु मक्कियों के लिए एक महत्वफून पोधे के रूप में कारे करता है तितलियों और अन्य कीरे। यह आंशिक छाया के लिए पूर्ण सूरे पसंद करता है और अच्छी तरह से सूखा मिट्टी की आवशक्ता होती है। इस तरह के प्यारे फूलों के पोधे उगाना हमारे बगीचे के लिए एक और आकर्शन होगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें यदि पहले सदस्यता नहीं ली है। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। यह यह द्रीम गार्डन से कोंडला राव येली सेटी द्वारा। अधियो